नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको shattila ekadashi ki katha सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कथा पसंद आए तो कमेंट बॉक्स भगवान विष्णु की जय अवश्य लिखिए। साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। हर माह में दो बार ekadashi तिथि आती है। माघ मास के कृष्ण पक्ष की ekadashi को shattila ekadashi कहते हैं। हर ekadashi की तरह ये भी जगत के पालनहार भगवान विष्णु को समर्पित होती है। इस ekadashi पर तिल के दान समेत छह तरीकों से प्रयोग करने का विशेष महत्व है। कहा जाता है कि इस व्रत को रखने मात्र से व्यक्ति को वो पुण्य प्राप्त होता है जो हजारों सालों की तपस्या, स्वर्ण दान और कन्यादान से मिल पाता है। इस पुण्य के प्रभाव से व्यक्ति जीवन में सारे सुख प्राप्त करता है। इसके बाद मोक्ष की ओर अग्रसर हो जाता है। अगर आप ये व्रत रखते हैं तो पूजा के दौरान shattila ekadashi की व्रत कथा जरूर पढ़ें। पौराणिक कथा के अनुसार एक बार नारद जी ने भगवान विष्णु से shattila ekadashi ki katha और उसके महत्व के बारे में बताने का निवेदन किया। तब भगवान विष्णु ने उनको shattila ekadashi ki katha सुनाई, जिससे इस व्रत के महत्व का पता चलता है। किसी गांव में एक ब्राह्मणी रहती थी। वह भगवान विष्णु की परम भक्त थी। वह सभी व्रत नियम से करती थी। एक बार उसने लगातार एक माह तक व्रत किया, जिससे वह कमजोर हो गई। व्रत के प्रभाव से शरीर शुद्ध हो गया। भगवान विष्णु ने सोचा कि व्रत के पुण्य से उसे विष्णु लोक में स्थान मिल जाएगा, लेकिन उसकी आत्मा तृप्त नहीं रहेगी, क्योंकि उस ब्राह्मणी ने पुण्य कर्म और व्रत किए थे, लेकिन एक गलती की थी कि उसने कभी किसी को कोई दान नहीं दिया था। इस वजह से उसे विष्णु लोक में तृप्ति नहीं मिल पाती। भगवान विष्णु उसकी आत्म तृप्ति के लिए स्वयं ही उसके घर भिक्षा मांगने पहुंच गए। उन्होंने उसके दरवाजे पर पहुंचकर आवाज लगाई और भिक्षा मांगी। उस ब्राह्मणी ने भगवान विष्णु को भिक्षा में मिट्टी का एक पिंड दे दिया। भगवान विष्णु वहां से अपने लोक आ गए। फिर कुछ दिनों बाद उस ब्राह्मणी का निधन हो गया। मृत्यु के बाद वह ब्राह्मणी विष्णु लोक पहुंच गई। वहां पर उसे एक कुटिया और एक आम का पेड़ मिला। वह कुटिया खाली थी। खाली कुटिया देखकर वह ब्राह्मणी दुखी हो गई।
और उसने पूछा कि उसने पूरे जीवन सभी व्रत नियम से किए, फिर उसे विष्णु लोक में खाली कुटिया और आम का पेड़ ही क्यों मिला? इस पर भगवान विष्णु ने कहा कि तुमने कभी भी किसी को कोई दान नहीं दिया, इसका दंड तुम्हें यहाँ मिला है। तब उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने प्रभु से इससे मुक्ति का मार्ग पूछा। तब भगवान विष्णु ने बताया कि तुम अपनी कुटिया का द्वार बंद कर लेना। जब देव कन्याएं तुमसे मिलने आए तो उनसे shattila ekadashi व्रत की विधि पूछ लेना। shattila ekadashi व्रत विधि जानने के बाद ही कुटिया का द्वार खोलना। एक दिन जब देव कन्याएं उससे मिलने के लिए आईं तो उसने वैसे ही किया जैसे भगवान विष्णु ने कहा था। देव कन्याओं ने उसे shattila ekadashi व्रत के बारे में विस्तार से बताया। तब उसने माघ कृष्ण ekadashi को shattila ekadashi व्रत पूरे विधि विधान से किया। व्रत के प्रभाव से व्रत के प्रभाव से उसकी कुटिया धन धान्य से परिपूर्ण हो गई। shattila ekadashi व्रत के दिन तिल का दान करना चाहिए। जय हो भगवान विष्णु की। shattila ekadashi की पूजा विधि। माघ मास की दसवीं ekadashi के दिन मनुष्य को स्नान आदि करके शुद्ध रहना चाहिए। ekadashi के दिन सफेद तिल का उपटन लगाकर पानी में तिल मिलाकर स्नान करना चाहिए। इसके बाद चौकी पर लाल कपड़ा बिछाकर भगवान विष्णु की प्रतिमा या तस्वीर स्थापित करें और गंगा जल में तिल मिलाकर तस्वीर पर छींटे दें। shattila ekadashi के दिन घट स्थापना का विशेष महत्व है, इसलिए धूप दीप पर घर में घट स्थापना करें। ekadashi का व्रत करने से फूल, धूप, दीप, पान आदि से भगवान विष्णु की षोडशोपचार विधि से पूजा करें, जिसमें तिल मिश्रित हों। विधि विधान से पूजा करने के बाद विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें और देसी घी के दीपक से आरती उतारें। shattila ekadashi के दिन भगवान को तिल का भोग लगाया जाता है, साथ ही तिल युक्त फलाहार भी किया जाता है। shattila ekadashi के दिन तिल के दान का विशेष महत्व है, इसलिए तिल का दान करें। बताया जाता है कि माघ मास में जितना तिल का दान करेंगे उतने हजारों साल तक स्वर्ग में रहने का अवसर प्राप्त होगा। सायकाल के समय भगवान विष्णु की फिर पूजा व आरती करें और तिल से 108 बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करते हुए हवन करें। रात्रि के समय भगवान विष्णु का ध्यान व जागरण करें और अगले दिन ब्राह्मणों को भोजन कराने के बाद पारण कर लें। तिल स्नान, तिल का उपटन, तिल का हवन, तिल का तर्पण, तिल का भोजन और तिल का दान, ये तिल के छह प्रकार हैं। इनके प्रयोग के कारण यह shattila ekadashi कहलाती है तथा इसका बहुत पुण्य प्राप्त होता है। अगर पुष्य नक्षत्र में गोबर, कपास और तिल मिलाकर बने कंडों से 108 बार हवन करने से जीवन में पुण्य का उदय होता है तथा भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त होती है।
shattila ekadashi ka mahatva. भगवान विष्णु की प्रिय ekadashi का व्रत सच्चे मन से करने पर सभी इच्छाएं पूरी होती हैं और घर में सुख समृद्धि का वास होता है। मान्यता है कि अगर कोई व्यक्ति इस ekadashi का व्रत नहीं रहता है और केवल कथा सुनता है तो उसे वाजपेयी यज्ञ के बराबर पुण्य फल की प्राप्ति होती है। वहीं इस ekadashi का व्रत करने वाले उपासक को दरिद्रता और कष्टों से मुक्ति मिलती है। इस ekadashi व्रत के पुण्य फल से व्यक्ति को तीन तरह के पाप से मुक्ति मिलती है। पहला वाचिक, दूसरा मानसिक और तीसरा शारीरिक। मान्यता है कि व्यक्ति को जितना पुण्य कन्यादान, हजारों सालों की तपस्या और यज्ञ करने से मिलता है, उतना ही फल केवल इस ekadashi के व्रत से मिलता है। जय हो भगवान विष्णु की। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद।